जय महाकाली मित्रों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने S M bhakti gyaan channel में। मित्रों, आपने देखा होगा कि देवी जागरण और अनेक धार्मिक कार्यक्रमों में कई महिलाओं और पुरुषों का शरीर कंपन करने लगता है। फिर देखते ही देखते वे महिला या पुरुष जोर जोर से अपने सिर को हिलाने लगते हैं और कई बार तो वह महिला या पुरुष जीभ बाहर निकालकर बिल्कुल काली माँ की तरह ही रूप बना लेते हैं। तब वहां उपस्थित लोग कहते हैं कि उस व्यक्ति पर देवी आ गई हैं। मित्रों, ये सब देखने के बाद मन में प्रश्न उठता है कि क्या सच में किसी मनुष्य के शरीर में माँ काली प्रवेश करती होंगी? तो आइए जानते हैं इस वीडियो में। मित्रों, माँ काली अपार शक्तिमान है। मनुष्य का शरीर एक पानी की बूंद की तरह है और माँ काली लाखों करोड़ों महासागरों की तरह। भला एक बूंद जैसे शरीर में इतनी शक्ति होगी कि वह माँ काली की शक्ति को सह सके। हमारे शरीर में इतनी भी क्षमता नहीं है कि वह माँ काली की बहुत छोटी सी किंचित मात्र ऊर्जा को भी सह सके। माँ काली अगर किसी भी मनुष्य के शरीर में प्रवेश करेंगी तो मैं यह बात पूर्ण विश्वास और दावे के साथ कह सकती हूँ कि वह व्यक्ति उसी क्षण अपने शरीर को छोड़ परमात्मा स्वरूप माँ काली में विलीन हो जाएगा। मित्रों, माँ काली कभी भी किसी भी व्यक्ति के शरीर में प्रवेश नहीं करती हैं, लेकिन माँ काली की जो चौंसठ योगनियाँ हैं, जिन्हें कुछ लोग जोगनियाँ भी कहते हैं, वे कभी-कभी भक्तों के शरीर में भाव रूप में प्रवेश कर जाती हैं। इसलिए यदि कोई कहे कि किसी के ऊपर माँ काली आती हैं तो आप उसी पल समझ जाइए कि वह व्यक्ति आपसे झूठ बोल रहा है, क्योंकि माँ काली जो समस्त लोकों और ब्रह्मांडों की रचयिता है, अपार ऊर्जा का स्रोत है, वे अगर किसी भी व्यक्ति के शरीर में आ जाएं तो उसी क्षण उस व्यक्ति की मृत्यु निश्चित हो जाएगी। वीडियो के अंत में मैं आप सभी से यही कहना चाहूँगी कि माँ काली कभी भी किसी व्यक्ति के शरीर में प्रवेश नहीं करती हैं, लेकिन माता रानी की जो चौंसठ योगनियाँ हैं वे जरूर भक्तों में भाव रूप में प्रवेश कर जाती हैं। मित्रों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।